चलिए बच्चों शुरू करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन 30। तो पढ़ते हैं इसको क्या दिया है। देखो the median of the following data is 525, 525 median पहले माध्यिका दे रखी है हमें क्वेश्चन में। Find the values of x and y if the total frequency is 100। Total frequency दे रखी है मतलब कि एन की वैल्यू दे रखी है, है ना। मतलब समेशन जो हम एफ निकालते थे एफ आई, वही समेशन एफ मतलब, और उसी को हम कहेंगे एन। तो एन की वैल्यू दे रखी है कितनी, 100। 100 एन की वैल्यू दे रखी है यहाँ पे, और मीडियन यानी माध्यिका दे रखी है हमें यहाँ पे कितनी, 525। ठीक है, अब देखो यहाँ पे दो वेरिएबल दिए हैं। बेसिकली फ्रिक्वेंसी में देखोगे आप तो फ्रिक्वेंसी की जो डेटा है उस डेटा में देखो दो वेरिएबल हैं एक तरीके से, एक्स और वाई। मतलब दो ऐसे वेरिएबल हैं जिनकी वैल्यू हमें बतानी है क्वेश्चन में कि इनकी जगह क्या वैल्यू होगी। कोई बात नहीं, तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आएंगे एग्जाम में। अच्छा क्वेश्चन है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप कैसे करेंगे। सबसे पहले हम ये टेबल जो है नीचे इधर इस टेबल में डाउनलोड कर लेते हैं। तो देखो इंटरवल दे रखा है क्लास 0 से 100, 100 से 200, 200 से 300 और 300 से 400, 400 से 500, 500 से 600, 600 से 700, 700 से 800, 800 से 900 और 900 से 1000। ये हमें क्लास इंटरवल दिए हैं। अब देखो यहाँ पे साइज दिख रहा है मुझे, क्लास का साइज कितना है, 100 है, है ना। और फ्रीक्वेंसी क्या दे रखी है वो भी लिख लेते हैं जरा, 2 5 x 12 17 20 और y 9 7 और 4। ये हमें क्या दे रखी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है। ठीक है, तो देखो अब क्या करेंगे, हमें कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है। पहले क्या करेंगे, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालेंगे। कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं हम, पहली वैल्यू एज इट इज, यानी जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है पहली वैल्यू एज इट इज, उसके बाद इसकी नीचे वाली वैल्यू को सम करेंगे और इधर लिखेंगे। क्या करेंगे, इसको सम करेंगे और इधर लिखेंगे। इसका मतलब कितना हो जाएगा, 7। अब 7 को x से जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 7 प्लस x हो जाएगा। 7 को 12 से जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 19 हो जाएगा, 19 प्लस x हो जाएगा। अब 17, 17 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा, 36 प्लस x।
अब 36 में 20 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 56 हो जाएगा, 56 प्लस एक्स। अब 56 में वाई जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 56 प्लस एक्स प्लस वाई, ये हो जाएगा। देखो कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक, बता देना मुझे। तो देखिए अब आप अगली टर्म जोड़िए नाइन, नाइन जोड़ेंगे यहाँ पे तो क्या होगा, देखो एक इसको दे दो, 10 हो गया, 10 5 55 यानी पैंसठ, sixty five plus X plus Y, ठीक है, sixty five plus X plus Y. अब सेवन जोड़ दीजिए, अब सेवन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा seventy two, seventy two plus X plus Y, और सेवेंटी टू में फिर फोर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, seventy six plus X plus Y. तो ये आ गया आपका क्या, कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी निकल के आई। अब हम जानते हैं कि देखो ये जो वैल्यू यहाँ पे दे रखी है उसने हमें हंड्रेड कि इन सभी वैल्यूज का, फ्रिक्वेंसी की वैल्यूज का जो सम है वो हंड्रेड दे रखा है, गिवन है क्वेश्चन में ही, पहले हमने ये सम नहीं किया, पहले से गिवन है हमारे पास। अब यहाँ पे हम जानते हैं कि जो कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी की जो लास्ट वैल्यू आती है, है ना, जो ये लास्ट टर्म आती है वो हमेशा क्या होती है, आपके इस टर्म के बराबर होती है, इसके इक्विवेलेंट होती है। तो जब ये इक्विवेलेंट होगी दोनों आपस में, इसका मतलब कि 76 plus x plus y is equal to होगा 100, तो x plus y is equal to 100 minus seventy six, इसका मतलब क्या हो गया, x plus y is equal to कितना आ गया, जल्दी बताओ जरा माइनस करके, 24, x plus y is equal to आ गया 24। चलिए इसको रख देते हैं हम इक्वेशन नंबर वन, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर हम वन। अब आगे चलते हैं। देखो हमें क्वेश्चन में अगर हम बात करें सॉल्यूशन के लिए इसको, तो हमें गिवन है पहले से, गिवन है हमारे पास क्या कि मीडियन, जो मीडियन दे रखा है, median is equal to 525, यानी 525 मीडियन है। जब 525 मीडियन है तो हमारे पास क्या होगा, 525 जो होगा ये विच इज लाई, मतलब अगर हम बात करें इसकी तो which is lie in class interval 500 to 600, यानी ये वैल्यू किस इंटरवल के अंदर आएगी, इस इंटरवल के अंदर आएगी, 500 और 600 के बीच में ही आएगी ये वैल्यू। अब 500 और 600 कहाँ है आपका, देखें जरा, ये रहा। तो जब ये वैल्यू मीडियन की वैल्यू जब इसके अंदर आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है ये हमारी क्या होगी, ये होगी हमारी मीडियन क्लास। क्या होगी, मीडियन क्लास। अब आपको जब मीडियन क्लास मिल जाती है तो देखो क्या क्या मिल जाता है आपको, एक तो एल मिल जाता है, lower limit of the median class, एक आपको एफ मिल जाता है जो एफ होता है, एक आपको सी एफ मिल जाता है। अब सी एफ देखना, हमेशा ध्यान रखना, बच्चे हमेशा यही गलती करके आते हैं, जो सी एफ है वो यही मान लेते हैं नीचे वाला, बट सी एफ क्या होता है आपका, cumulative frequency of the median class of preceding, मतलब cumulative frequency is a preceding value of the median class, ठीक है। प्रीसीडिंग मतलब एक पहली, एक पहली कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है सी एफ ये वाली, और एफ होगी ये वाली, ठीक है। तो अब कहेंगे अगर आप, तो according to formula of the median सारी वैल्यू आ गई आपके पास, क्या आ गई, सारी वैल्यू निकल के आ गई। तो देखिए फॉर्मूला लिखते हैं हम यहाँ पे मीडियन का। तो मीडियन क्या होता है आपका, मीडियन बराबर होता है, फॉर्मूला बताओ बेटा, L plus N by two minus C F upon F, ठीक है, इंटू एच, यही होता है फॉर्मूला, बताओ जल्दी से। तो मीडियन हमें गिवन है 525 बेटा, ऊपर देखो जरा, इक्वल एल, एल की वैल्यू कितनी है, लोअर लिमिट यानी कि 500 plus N by two, N by two की, अच्छा एन दे रखा था देखो हमें कितना 100 दे रखा था ऊपर, एन की वैल्यू तो एन बाई टू कितनी हो जाएगी, आधी कर दो यानी कि 50 हो जाएगी, तो ये हो गई 50, लिख लेना इसको 50 माइनस सी एफ की वैल्यू कितनी है देख के बताओ जरा, 36 माइनस एक्स, देखो प्लस एक्स है, जब ये माइनस अंदर चला जाएगा, मैंने यहीं पे कर दिया मल्टीप्लाई तो ये माइनस हो जाएगा, अदरवाइज यहाँ ब्रैकेट लगाओगे तो ये प्लस रहेगा, ब्रैकेट नहीं लगाओगे तो माइनस रहेगा, ठीक है। दोनों वैल्यू माइनस की हो गई। अपॉन में क्या चल रहा है, अपॉन में एफ चल रहा है, एफ की वैल्यू 20 इंटू मल्टीप्लाई कितना है एच, एच मतलब क्लास साइज, क्लास का साइज कितना है 100 दे रखा है। तो अब अगर आप देखोगे 100 से कितनी बार कटेगा, ये 5 टाइम कट जाएगा, बिल्कुल कटेगा सर। तो जब ये 5 टाइम कटेगा, अब यहाँ पे देखो पहले कितना माइनस करके कितना बच रहा है, देखो यहाँ पे मुझे दिख रहा है यहाँ 14 बच गया, 14 माइनस एक्स और 5 ये चल रहा है। चलो पहले तो इसको देखो, 525 में 500 इधर ले आओ, 525 माइनस 500 इक्वल ये बचा 14 माइनस एक्स ब्रैकेट में इंटू 5। यहाँ तक आ गए आप, यहाँ तक कोई डाउट है बताओ जल्दी से, इक्वेशन हम सॉल्व कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। देखो यहाँ कितना बचेगा, 25 बचेगा, इक्वल ये 5 नीचे ले आओ, 5 नीचे आ गया, यहाँ कितना बचेगा, अब ये ब्रैकेट की जरूरत नहीं है, यहाँ पे ब्रैकेट हटा देते हैं, ये बचा 14 माइनस एक्स। अब देखो 5 से काट दो इसको, 5 से कट गया कितनी टाइम, 5 टाइम, ठीक। अब देखो क्या बच रहा है हमारे पास, बच रहा है 5 इक्वल टू 14 माइनस एक्स, ये आ गया। अब यहाँ से देखो x की वैल्यू निकाल लो, x को इधर ले आओ, 5 को उधर ले जाओ, तो x इधर आ जाएगा और 5 उधर चला जाएगा, ठीक है। तो अब देखोगे आप तो यहाँ पे अगर हम देखें तो x की वैल्यू आ गई कितनी निकल के हमारे पास, 9, 9 आ गई x की वैल्यू।
तो देखो x की वैल्यू अब आपके पास नाइन निकल के आ ही चुकी है। तो अब आप एक काम करो, जो हमने इक्वेशन नंबर वन बनाई थी उस इक्वेशन में आप इस वैल्यू को पुट कर दो। क्या कर दो, उस इक्वेशन में आप ये वैल्यू रख दो, आपको y की वैल्यू मिल जाएगी। देखो रखो यहाँ पे। So now put the values of x in the equation number first, लिख लेना ये, पर मैं यहाँ पे डायरेक्टली पुट कर रहा हूँ। Nine plus y is equal to twenty four, तो y equal to twenty four minus nine, और ट्वेंटी फोर में से माइनस नाइन करोगे तो आपको कितना मिलेगा, आपको मिल जाएगा फिफ्टीन, यानी कि पंद्रह। ओके बच्चा, तो पंद्रह मिल गया, इसका मतलब y की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह। तो x की वैल्यू आ गई नौ और y की वैल्यू आ गई पंद्रह। देखो क्वेश्चन समझो ढंग से, दोबारा से देख के, अगर कहीं कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो मुझे बताओ देख के, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आंसर आपका आ गया। अब मैच करा लो जरा, x बराबर नौ, y बराबर पाँच, x बराबर नौ, y बराबर पाँच, इसका मतलब ऑप्शन नंबर पहला आपका सही आंसर हो गया बेटा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, इज अ राइट आंसर। अगर आपके कुछ और आंसर आ रहा है तो गलत होगा, यही सही आंसर है। तो समझ आया आपको क्वेश्चन कैसे करेंगे इस टाइप का जब क्वेश्चन आएगा तो डरना नहीं है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन है। आपको बस एक्स वाई देखो यहाँ पे आप सोच रहे होगे कि कैसे सम करेंगे, कुछ नहीं है, जैसे ये सम हो गया एक्स वाई यहीं से निकल के आ जाएगा। और ऐसा जब भी क्वेश्चन दिया गया होगा तो आपको यहाँ पे फ्रीक्वेंसी की वैल्यू ऑलरेडी दे रखी होगी, माइनस करोगे एक्स वाई निकल के एक इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है बेटा, तो बस सॉल्व कर दो, आंसर आपके सामने है।